आपके मन में सबसे सबसे पहला सवाल ये घूम रहा होगा इस वक्त दिमाग में कि सर प्राइस पे इसका रिफ्लेक्शन क्यों नहीं आ रहा? मतलब अगर एक तरफ bitcoin का Spot ETF अप्रूव हो गया और उसका प्राइस पे रिफ्लेक्शन क्यों नहीं है? अगर ये सवाल है, कितने लोगों का ये सवाल है, तो मैं इस चीज़ को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगा। मुझे लगता है आपके काफ़ी सारे आ, जो दिल के अंदर जो क्वेरी है, क्योंकि आप लोग को सबको ये लग रहा था कि bitcoin का Spot ETF आते ही प्राइस जो है वो छप्पर फाड़ के मतलब पचपन हजार साठ हजार की रेंज में चला जाएगा या अपने ऑल टाइम हाई को क्रॉस कर देगा। अगर ये आपका सवाल है तो मुझे बताइए, मैं पूछ स्क्रीन शेयर करके बताता हूँ मैं, ठीक है? एक सेकेंड होल्ड करो, कुछ फैक्ट बताता हूँ। आज आपके ना ये डाउट सारे मैं क्लियर कर देता हूँ ताकि, ठीक है, ये लो स्क्रीन शेयर हो गई और अब हम चलते हैं, ठीक है। देखो ये बहुत अच्छा ट्वीट है, यहाँ से ना बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आएगी, बड़ा ज़बरदस्त ट्वीट है ये ना। ये बता रहा है, ये ट्वीट ये कह रहा है कि 2004 में, नवंबर 2004 में गोल्ड का ETF आया, ठीक है। और गोल्ड के ETF आने के बाद एग्जैक्टली लोगों ने ऐसा ही सोचा था जैसे आप सोच रहे हो कि यार मार्केट के अंदर धमाल हो जाएगा, बवाल हो जाएगा, मज़ा आ जाएगा। लेकिन गोल्ड का ETF जैसे ही नवंबर में आया 2004 में, उसके बाद ना लैकलस्टर परफॉर्मेंस रही। मतलब ये देख रहे हो आप, जनवरी में, फरवरी में, मार्च में, मई में ये गोल्ड की परफॉर्मेंस रही। मतलब आप ये देखो कि 425 और 450, 425 और 450, मतलब 25 डॉलर की रेंज में रहा। नवंबर 2004 में आया था यूएस के अंदर ETF, कोई परफॉर्मेंस नहीं, कोई एक्साइटमेंट नहीं। लेकिन जैसे ही 2005 के एंड में जो उसके अंदर जो इंटरेस्ट आया, जो उसके अंदर इंस्टीट्यूशंस का पैसा आया, 425 डॉलर पे जो चीज़ टहल रही थी, आप ये देख सकते हो, यू नो 425 430 पे, वो अचानक 8 महीने बाद, 7 महीने बाद आप ये देख सकते हो कि उसके अंदर क्या मोमेंटम आया और उसके बाद वो ग्राफ रुका ही नहीं, ठीक है। तो ये आपको कुछ एक हिंट देने की कोशिश की जा रही है आ, कि गोल्ड के ETF पे भी क्या ऐसा ही हुआ था? हाँ, लैकलस्टर परफॉर्मेंस थी शुरू के 2-4 महीने, 5 महीने, लेकिन जैसे 5 महीने 6 महीने के बाद आ, वो परफॉर्मेंस एकदम you know test match जो है वो टी ट्वेंटी में कन्वर्ट हो गया। इस तरीके से समझ लो, ऐसी एनालॉजी से ज़्यादा बेहतर समझ पाओ। ये यहाँ तक समझ में आया? अब मैं दूसरे वाले पे चलता हूँ।
बहुत अच्छा चार्ट है ये भी। ये चार्ट क्या कह रहा है, बड़ा मजे का चार्ट है। ये कहता है कि Gold ETF एक नवंबर 2004 में यूएस में लॉन्च हुआ, दुनिया का पहला, ठीक है। बड़े मजे की चीज है ये। 1 नवंबर 2004 को गोल्ड का ETF लॉन्च हुआ। वही देखो, आप देख रहे होगे लैक लस्टर परफॉर्मेंस भी देख रहे हो, यहाँ से यहाँ लॉन्च हुआ, फिर आप देख रहे हो ये 6 7 8 महीने लैक लस्टर परफॉर्मेंस, उसके बाद ग्राफ ने चढ़ना शुरू करा, चढ़ता गया चढ़ता गया। एक चीज यहाँ पे बहुत कॉमन है, आप ये देख रहे हो ग्राफ जाने के बाद इस ग्राफ के अंदर एक चीज समझाई जा रही है कि bitcoin और गोल्ड के अंदर ये डिफरेंस है कि जो गोल्ड एक ऐसी एसेट क्लास है, जैसी उसकी डिमांड एक लेवल पे पहुँची, जो माइनर्स थे गए खदानों पे, गाड़ियाँ भर के, लेबर को लेके, और भैया उन्होंने सप्लाई बढ़ा दी मार्केट के अंदर और खदानों से गोल्ड निकालने लगे कि यार अरे गोल्ड बड़ा वैल्यूएबल हो गया भाई, 425 से 1200 डॉलर 2000 डॉलर पहुँच गया, चलो भाई ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड निकालते हैं। गोल्ड निकाल, जब सप्लाई बढ़ा दी तो गोल्ड आप यहाँ देख रहे हो क्रैश कर गया गोल्ड का प्राइस, ठीक है। गोल्ड का प्राइस यहाँ क्रैश कर गया और आप ये देखो एक यहाँ तक कि 1200 डॉलर पे पहुँच गया और एक वक्त तो वो 1200 और 1000 डॉलर के बीच में भी पहुँच गया, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो 1100 डॉलर के आसपास, कहाँ 2000 डॉलर से। तो यहाँ पे ये बताने की कोशिश की जा रही है इस चार्ट में कि गोल्ड के प्राइस में इंटरेस्ट आया, उसके बाद सप्लाई बढ़ा दी। और bitcoin की बात, खास बात ये है दोस्तों कि उसकी जो जब डिमांड एक लेवल पे जब की बढ़ जाएगी bitcoin की, जैसे जो डिमांड जब बढ़ेगी और जब उसका इम्पैक्ट आप देखोगे प्राइस पे, तो उसकी सप्लाई उतनी तेजी से कोई सप्लाई बढ़ा नहीं सकता, मतलब सप्लाई का शेड्यूल जो है वो फिक्स है। तो यही गोल्ड के जो ETF में और bitcoin के ETF में सिमिलैरिटी तो बहुत है, लेकिन डिफरेंस ये है कि जब वो एक अपने मैक्सिमम पे पहुंचेगा तो गोल्ड की सप्लाई पीछे से उसके माइनर ने बढ़ा दी, bitcoin के केस में माइनर bitcoin की सप्लाई बढ़ा नहीं सकता। क्लियर हो गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट था। अब हम चलते हैं तीसरे पे, बहुत इंटरेस्टिंग है ये भी। तो ये पॉइंट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे ये सब बताया जा रहा है कि blackrock ने 11,500 Bitcoin खरीदे दो दिन के अंदर। जो दो दिन के अंदर जो ट्रेडिंग वॉल्यूम था वो 4.6 बिलियन यूएस डॉलर था, ठीक है। और बताया ये जा रहा है कि जो blackrock ने, इसको मैं थोड़ा सा अपने अपने ट्वीट हैंडल से यहाँ से बताता हूँ, यहाँ से आपको क्लैरिटी हो जाएगी कि दो दिन में छियालीस हजार bitcoin जो हैं वो Bitcoin Spot ETF की जो कंपनीज हैं उन्होंने एब्जॉर्ब किए। मतलब जो इनफ्लो आया, कुछ आउटफ्लो हुआ, Bitcoin Spot ETF की जो कंपनीज थी उन्होंने छियालीस हजार bitcoin एक्चुअल में मार्केट से एब्जॉर्ब किए। एब्जॉर्ब करने का मतलब है कि स्पॉट Bitcoin ETF के अंदर जितना इनफ्लो आएगा उस हिसाब से मार्केट के अंदर उनको ओटीसी से bitcoin को बाय करना है, ठीक है। छियालीस हजार bitcoin जो है वो Bitcoin Spot ETF कंपनीज ने मार्केट में बाय किए, एब्जॉर्ब करे। इसका मतलब क्या है कि दो दिन में छियालीस हजार, तो पर डे कितना हुआ? तेईस हजार। आपको पता है तेईस हजार bitcoin मार्केट से रिमूव हुआ, ये कितना होता है? इसको इस तरीके से समझ लिए कि नौ, नौ सौ bitcoin जो है वो मार्केट के अंदर आते हैं, ठीक है, हर दिन। तो सोचिए पच्चीस गुना, पच्चीस पॉइंट पांच गुना जो है वो जो bitcoin की डेली प्रोडक्शन है उसका 25.5 टाइम मार्केट के अंदर bitcoin जो है वो एब्जॉर्ब कर लिया इन कंपनीज ने, ये जो bitcoin की जो Spot ETF कंपनीज है। अब इससे अंदाजा लगाइए कि अभी दो दिन हुए, आज मंडे है, साढ़े नौ बजे मार्केट खुल चुकी होगी वहां पे, ठीक है, साढ़े नौ बजे अभी यूएस में मार्केट खुल चुकी है, आज तीसरा दिन है, ऐसी चौथा दिन, पांचवा दिन, छठा दिन, सातवां दिन। एक अनुमान के मुताबिक अगर आप ये अंदाजा लगाइए, और इसका जो प्रूफ है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देख रहे हैं कि blackrock ने ग्यारह हजार चार सौ चालीस bitcoin मार्केट से खरीदे। तो ये blackrock ने खरीदे, बाकी जो है तेईस, क्योंकि मैं तेईस हजार कह रहा हूँ तो तेईस में से ग्यारह तो बिट तो blackrock ने करे, बाकी बाकी कंपनीज ने bitcoin की बाइंग करी। तो आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि अगले दिन, हर दिन अगर इन कंपनीज ने एवरेज तेईस हजार bitcoin मार्केट से अगर एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिए, एवरेज तेईस हजार bitcoin अगर हर दिन मार्केट से रिमूव होना शुरू हो गए, तो आप आलम सोचो क्या होगा। और इधर से जो blackrock है, जो आपकी माइक्रो स्ट्रेटेजी है, वो bitcoin की बाइंग की बात कर रहा है, उसकी कंपनी रेगुलर bitcoin को बाय कर रही है। माइनर्स जो है वो bitcoin को मार्केट में बेच नहीं रहे। जो बड़े-बड़े देश हैं वो प्लानिंग कर रहे हैं, पचास से ऊपर देश की क्वेरीज आ चुकी हैं इस वक्त। छोटे-छोटे देश हैं जो क्वेरी कर रहे हैं कि जो प्लान कर रहे हैं कि यार क्या अभी एल सल्वाडोर के अंदर bitcoin का जो वॉल्केनो फंड लॉन्च होने वाला है, राइट, जिसके अंदर लोग इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। So are you getting me? पहले से माइक्रो स्ट्रेटजी था एक बड़ी वेल, फिर उसके बाद सब एल सल्वाडोर खरीद रहा है डेली बेसिस पे bitcoin. अब इधर से जो ये blackrock जैसी कंपनीज भी bitcoin को बाय करने लग गई।
तो आप मैथ को क-, अपने आप समझिए कि इसका किस तरीके से इंपैक्ट आएगा। तो वही मैं कह रहा हूं, अगर आप फिर से मैं उस पहली स्लाइड पे जा रहा हूं कि शुरू में लैकलस्टर परफॉर्मेंस और एकदम टी ट्वेंटी क्लियर हो गया। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया। उसके बाद आप ये देख सकते हो कि ये इनकी वेबसाइट पे जाओ, फ्रंट पेज पे वेनेक हो गया, blackrock हो गया, फिडेलिटी हो गया, सबके फ्रंट पेज पे इस टाइम सिर्फ bitcoin छाया हुआ है। Bitcoin ETF, bitcoin Franklin Templeton की वेबसाइट पे जाओ, Bitcoin ETF, आर्क की वेबसाइट पे जाओ, bitcoin ETF. Are you getting me? उसके बाद blackrock, कभी किसी ने सोचा था जिंदगी में कि blackrock के ऐसे ऐड देखने को मिलेंगे? कभी कभी सोचा? वो बात अलग है कि इनका सबसे ऐसा लग रहा है एक इंटर्न ने ऐड बनाया है, ऐसा लग रहा है कि इनका एक इंटर्न ने ऐड बनाया है, बट blackrock जैसी कंपनीज टीवी कमर्शियल्स लेके आ रही है, ये एआई जनरेटेड है, लेकिन blackrock कभी किसी ने सोचा था? उसके बाद वैनगार्ड जैसी कंपनी जो bitcoin के ईटीएफ को क्रिटिसाइज कर रही है, आपने देखा सुना होगा कि वैनगार्ड जो है, जो दुनिया का दूसरे नंबर का आफ्टर blackrock सबसे बड़ा एसेट मैनेजर है, वो कहता है मेरे को bitcoin का Spot ETF अपने क्लाइंट्स को नहीं देना। ठीक है भाई तू मत दे, लेकिन हिपोक्रेसी देखिए कि माइक्रो स्ट्रेटेजी के अंदर उसका 8.24% blackrock से भी ज्यादा बड़ा स्टेक है माइक्रो स्ट्रेटेजी में। मतलब माइक्रो स्ट्रेटेजी के अंदर तो तुम्हारा भैया 8.24% है, blackrock से भी बड़ा, और इधर तुम bitcoin को क्रिटिसाइज कर रहे हो कि bitcoin has no intrinsic value. तो भैया माइक्रो स्ट्रेटेजी की इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है ये तो बताओ। ये हिपोक्रेसी है। इसलिए ये जो कहते हैं और ये जो करते हैं, इनमें जमीन आसमान का फर्क है। तो आपको अकल लगानी है, ठीक है ना। और यार छोड़ो इन ईटीएफ को यार, ये मैं कहता हूँ ईटीएफ एक बार को आता ही नहीं, छोड़ दो ना ईटीएफ। ईटीएफ तो एक तरीके का ये कह लो ना कि भाई अ, जैसे कि अचानक कोई वरदान मिल जाता है वो आ गया। अगर ईटीएफ नहीं भी होता तो ये है आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट मेट्रिक जिस जो 2024 का सब इंतजार कर रहे हैं। 97 डेज बचे हैं, 97 डेज मतलब 900 जो दि-, 900 जो bitcoin जो हर दिन आ रहे हैं, 450 आएंगे, तो 450 bitcoin. और इधर मैं क्या कह रहा था, 450 bitcoin. और जरा मैथ देखिए, हर दिन 23,000 bitcoin मार्केट से मूव हो रहा है, मार्केट में इस वक्त 900 आ रहा है, अभी 100 दिन बाद क्या होगा, ये 450 रह जाएगा।
सिर्फ 97 डेज बचे हैं। सो फैसला आपके हाथ में है, ठीक है, कि आप टूरिस्ट हो। टूरिस्ट का काम क्या होता है? टूरिस्ट का काम होता है वो आया, उसने देखा bitcoin पचपन हजार की नहीं गया, पचास हजार नहीं गया, उसने बोला मेरा दिल भर गया, मैंने देख लिया ताजमहल, बहुत अच्छा था भाई, अब मैं घर जा रहा हूँ, अब मैं घर जा रहा हूँ। और जो रेजिडेंट है वो कहता है भाई मेरा तो घर ही यही है, मैं कहीं नहीं जा रहा, मेरे पास तो फैक्ट्स हैं, तथ्य हैं जो मुझे ये बताते हैं कि थोड़ा सा मैं सब्र रखूंगा, एक बड़े होराइजन अपने, अ, पर्सपेक्टिव को थोड़ा ब्रॉड करूंगा, थोड़ा सा सब्र करूंगा, क्योंकि ये blackrock जैसी कंपनीज मेरे सामने कोई ऑन चेन या कोई बनावटी फैक्ट्स नहीं है, ये सामने है आपके ये फिगर्स, ठीक है। तो I am sure कि आपको आंसर मिल गया होगा जो मैं कहना चाहता हूँ। इनफैक्ट मैं उन प्राइस प्रेडिक्शंस पे तो जा ही नहीं रहा जो आर्क इन्वेस्ट ने बोला है अभी। मैंने अपनी एक लास्ट वीडियो में कवर किया था। फिर मैंने अभी एक सैमसन मऊ करके एक bitcoin मैगजीन है, ओहो, उनकी अगर प्रेडिक्शन, मैं वो प्रेडिक्शंस लाके ना फोमो नहीं देना चाहता, मैं देना ही नहीं चाहता फोमो। वो लोग तो पता नहीं कितने बोल्डली ऐसे ऐसे प्राइस प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि मैं ना, मतलब मुझे लगता है वो गलत है। आपको लग रहा है तो भाई दिल में रखो। अब मेरे प्राइस प्रेडिक्शन तो मेरे पास भी है, लेकिन वो प्राइस प्रेडिक्शन में आपको बता के क्या फायदा है, क्योंकि ultimately I know people have lesser patience, but bitcoin की अंडरस्टैंडिंग जितनी आप बढ़ाओगे आपकी कन्विक्शन ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। कोई मेरे अंदर डे वन पे थोड़ी ना आई थी, मैंने भी तो सीखा यार, इसी से सीखा, अ, कि, कि ये एक्चुअल में इसका पोटेंशियल क्या है, राइट। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मैं आपको उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ एक बार लाइक करिएगा, कमेंट्स तो बहुत सारे आ ही रहे हैं। With this thought thank you very much. अगले, अ, एपिसोड में फिर से मिलते हैं एक नई एनर्जी के साथ, नए उसके साथ, ठीक है।